How to fix OnePlus X Call Echo Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में कॉल इको प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके जो फ़ोन है, ठीक है, तो उसमें दोस्तों अगर कॉल इको प्रॉब्लम हो रहा है, मान लीजिए आप किसी को कॉल करते हैं तो कॉल करते समय दोस्तों आपको बहुत सारे इकोस सुनाई देते हैं। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है कई बार नेटवर्क के वजह से भी आते हैं, फ़ोन के वजह से भी आते हैं। तो दोनों को अगर आप फिक्स कर देते हैं तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करेंगे। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको जो है मोबाइल के सिम कार्ड को इजेक्ट और इंसर्ट करना है। ठीक है, सबसे पहले चीज़ आप इसी को फॉलो कीजिए। सिम कार्ड को इजेक्ट एंड इंसर्ट करके आपको दोबारा से कॉल रिट्राई करके देखना है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते हैं तो जाइए दोस्तों अपने प्ले स्टोर में और सर्च कीजिए अपना phone service. Phone service search करने के बाद आपको क्या करना है, फ़ोन सर्विस, फ़ोन सर्विस को आपको अपडेट कर देना है। ठीक है, तो फ़ोन सर्विस अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है, सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है और सिस्टम पर क्लिक करके रीसेट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद reset WiFi mobile and Bluetooth के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको सिम सेलेक्ट करते हुए रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है, मोबाइल पासवर्ड भर देना है और रीसेट कर देना है। जैसे ही यहाँ पे नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो जाएगा, आपको बैक करना है, थोड़े से ऊपर में जाना है, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन ऑन करना है। उसके बाद दोस्तों आपको सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे जाना है। तो नीचे आपको मिलेगा वन, यहाँ पे आपको मिलेगा फ़ोन सर्विस। ठीक है, फ़ोन सर्विस पर जाए और उसके बाद आपको स्टोरेज एंड कैश पर क्लिक करना है। क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद आपको ओके कर देना है। जैसे ही क्लियर स्टोरेज कर देगा, मेक श्योर कि सारे परमिशन इसका इनेबल्ड रहे। सारे परमिशन इनेबल्ड है तो बैक करें, मोबाइल को रिस्टार्ट करें और चेकआउट करके देखें, तो आपका दोस्तों प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बाय एनी चांस अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो नेटवर्क को और थोड़ा सा फिक्स करें। उसके लिए सेटिंग पर जाना है, नेटवर्क ऑप्शन पे क्लिक करना है।
सिम एंड नेटवर्क पे जाइए, अपना नेटवर्क को स्विच कीजिए, ठीक है। नेटवर्क सेटिंग कीजिए यहाँ पे। तो अगर आप टू जी यूज़ कर रहे हैं तो फोर जी यूज़ कीजिए, अगर फोर जी ही यूज़ कर रहा है तो थ्री जी पे कनेक्ट कीजिए और उसके बाद थोड़ा सा वेट करके जब थ्री जी पर कनेक्ट हो जाएगा या फिर टू जी पर कनेक्ट हो जाएगा, आपको दोबारा से री कनेक्ट करना है फोर जी पर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको सिम के अंदर पे जाना है, वोल्ट इनेबल कर देना है। वोल्ट आपको काफ़ी मदद करेगा। वोल्ट इनेबल करके दोबारा से ट्राई करके देखिए, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, कॉल इको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे अगर आपको कॉल इको का प्रॉब्लम आते हैं तो आपको सिस्टम पर जाके सॉफ्टवेयर भी अपडेट करना होगा। सिस्टम अपडेट जो लिखा हुआ है यहाँ पे, तो सिस्टम अपडेट पर क्लिक करके सिस्टम को अपडेट कीजिए। तो जैसे ही सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा आपका कॉल इको प्रॉब्लम भी फिक्स्ड होगा। तो इसी तरीके से दोस्तों आप अपने कॉल इको प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.